सर्वेभ्यः प्रणामाः। अस्मिन् भागे अस्माभिः इदानीं यज्ञोपवीतधारणमन्त्रस्य अर्थं पश्यामः। सर्वेषां कृते अवगमनाय यथाशक्यम् अहं राष्ट्रभाषाम् अपि उपयुज्य अर्थ अत्र अर्थं वक्ष्यामि। सभी को प्रणाम। अब हम यज्ञोपवीत धारण मंत्र का अर्थ जानने का प्रयास करेंगे। यज्ञोपवीत धारण मंत्र है यज्ञोपवीतं परमं पवित्रं प्रजापतेर्यत्सहजं पुरस्तात् आयुष्यमग्र्यं प्रतिमुंच शुभ्रं यज्ञोपवीतं बलमस्तु तेजः। यह यज्ञोपवीत धारण मंत्र है। इसका पदच्छेद इस प्रकार किया जा सकता है। यज्ञोपवीतं परमं पवित्रं प्रजापतेः यत् सहजं पुरस्तात् आयुष्यम् अग्र्यं प्रतिमुंच शुभ्रं यज्ञोपवीतं बलम् अस्तु तेजः। इस प्रकार यहाँ पदच्छेद किया जा सकता है। तो यह सब जानते हैं कि सभी वैदिक कर्म का मूल यज्ञोपवीत है। उस यज्ञोपवीत को धारण करते समय इस मंत्र को पढ़ा जाता है। यह मंत्र पारस्कर गृह्यसूत्र के द्वितीय कांड में एवं ब्रह्मोपनिषद के पंचम मंत्र के रूप में यह विद्यमान है। यह मंत्र त्रिष्टुप छंद में है। इस मंत्र से आचार्य के द्वारा दिए गए यज्ञोपवीत जो जनेऊ कहते हैं उसको इस मंत्र से, इस मंत्र का पाठ करते हुए बटुक माणवक पहनता है। आइए मंत्र का अर्थ थोड़ा संक्षेप रूप से हम जानते हैं। हे आचार्य, यज्ञेन उपवीतम अर्थात प्रजापति के द्वारा अपनी कर्म की सिद्धि के लिए जिस पवित्र सूत्र को अपने कंधे पर धारण किया और जो सूत्र परम है, परमम है, अर्थात ब्रह्म ज्ञान को प्रदान करने वाला है, यज्ञोपवीत संस्कार के बाद ही वेद अध्ययन का अधिकार सिद्ध होता है और वेद अध्ययन के द्वारा ब्रह्म ज्ञान प्राप्त होता है, यह तो सर्वविदित है। अतः परमम अर्थात ब्रह्म ज्ञान को प्रदान करने वाला है यह यज्ञोपवीत, ऐसा कहा गया। पवित्रम अर्थात शोधक है, इसे धारण करने वाला पवित्र हो जाता है। पुरस्तात् प्रजापतेः सहजम अर्थात प्रजापति के अर्थात ब्रह्मा के साथ आदिकाल में उत्पन्न है, सह उत्पन्नम, सहजम अर्थात सह उत्पन्न।
आयुष्यम, आयु को प्रदान करने वाला है। आयुप्रद है, पहनने वालों को दीर्घायु का फल प्रदान करने वाला है। अग्र्यम, अग्र्य शब्द का अर्थ है मुख्य, और शुभ्रम निर्मल स्वरूप है। बलम बलप्रद है। यहाँ बल का अर्थ विशेष रूप से श्रौत स्मार्तादि धर्म कार्य को संपादन करने का बल जो सूत्र देता है, वह ऐसा अर्थ पूर्वाचार्यों ने, भाष्यकारों ने बताया है। बल शब्द का अर्थ यद्यपि सामान्य रूपेण बल है, यहाँ किस प्रकार का बल, श्रौतस्मार्तादि धर्म कार्य को करने में सक्षम रहे ऐसा बल प्रदान करता है। तेजः, तेजः अर्थात ब्रह्म तेजः, ब्रह्म तेज को प्रदान करने वाला है। ऐसे विशिष्ट विशेषण युक्त इस सूत्र को, इस यज्ञोपवीत को, आपके द्वारा दिए गए इस यज्ञोपवीत को, आचार्य के द्वारा दिए गए इस यज्ञोपवीत सूत्र को मैं प्रतिमुंच, अर्थात या वस्तुतः यहाँ प्रतिमुंचामि ऐसा होना चाहिए, लेकिन छांदसत्वात् यह साधु है। प्रतिमुंचामि, इस प्रतिमुंच, इस यज्ञोपवीत सूत्र को मैं धारण करता हूँ। मंत्र में दो यज्ञोपवीत शब्द है, ये ध्यान देने वाली बात है। यज्ञोपवीतं परमं पवित्रं प्रजापतेर्यत्सहजं पुरस्तात् आयुष्यमग्र्यं प्रतिमुंच शुभ्रं यज्ञोपवीतं बलमस्तु तेजः। पहले पाद में एक यज्ञोपवीत है, फिर अंतिम में भी एक यज्ञोपवीत शब्द है। पहला शब्द विशेषण है और दूसरा विशेष्य है। यह यज्ञोपवीत मेरे उपर्युक्त सभी फल को प्रदान करने वाला हो। यहाँ इस मंत्र के द्वारा यज्ञोपवीत धारण का फल भी निर्दिष्ट कर दिया गया है, ऐसा वैदिकों का मत है। इस मंत्र के और भी विस्तृत एवं मार्मिक अर्था अर्थ बताया जा सकता है, लेकिन उस अर्थ को जानने के लिए गहन अध्ययन की अपेक्षा है। यह सब जानने के लिए पारस्कर गृह्य सूत्र के भाष्यकार गर्गाचार्य, जयराम, हरिहर, गदाधर आदि पूर्ववर्ती वैदिक आचार्यों का भाष्य हम यथा समय देख सकते हैं। तो इस प्रकार हम यहाँ संक्षेप रूप में यज्ञोपवीत धारण मंत्र का अर्थ हम देखे हैं। तर्हि आहत्य किमस्माभिः दृष्टम् इत्युक्ते यज्ञोपवीतं प्रजापतिना परिहितं, प्रजापतिना धृतं यज्ञोपवीतं, यज्ञेन उपवीतं, यज्ञ शब्द का अर्थ यहाँ प्रजापति लिया जाता है। यज्ञेन उपवीतं परमं, पर आत्मा मीयते ज्ञाप्यते तेन इति परमं पवित्रम् अर्थात् शोधकं, पुरस्तात् प्रजापतेः पुरस्तात् सहजम्, आदिकाले ब्रह्मणा सह उत्पन्नम्, आयुष्यम् आयुषे हितम्, अग्र्यं मुख्यं, प्रतिमुञ्च प्रतिमुञ्चामि अहं बध्नामि। अत्र पुरुषव्यत्ययः छान्दसः इति पूर्ववर्तिभाष्यकाराः अवोचन्। शुभ्रं निर्मलं शुक्रम् इत्यर्थः। तेजः प्रभावप्रदं बलप्रदम् ओजःप्रदम् इति वक्तुं शक्यते। एतादृशं यज्ञोपवीतम् अर्थात् यज्ञोपवीतना यज्ञोपवीतसूत्रं मह्यं बलम् अस्तु। एतादृशं यज्ञोपवीतम् अहं बध्नामि। इदं यज्ञोपवीतं मह्यं बलप्रदम् अस्तु इति संक्षेपेण अस्य मन्त्रस्य अर्थः अस्माभिः दृष्टः। धन्यवादः।